जोहार, जय मूलनिवासी। मैं संकेत और आप देख रहे हैं MNTv. केंद्र के तीन कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे किसानों और उनके आंदोलन को लेकर संसद में की गई टिप्पणियों के बाद किसान संगठनों ने इस आंदोलन को और तेज करने का फैसला किया है। प्रदर्शनकारी किसानों ने 18 फरवरी को 4 घंटे के राष्ट्रव्यापी रेल रोको आंदोलन का बुधवार को ऐलान किया है। संयुक्त किसान मोर्चा के एक बयान में यह भी घोषणा की है कि राजस्थान में 12 फरवरी से टोल संग्रह नहीं करने दिया जाएगा। बयान में यह भी कहा गया है कि पूरे देश में 18 फरवरी को दोपहर 12 से 4 बजे तक रेल रोको अभियान चलाया जाएगा। कृषि कानून, तीन कृषि कानूनों को निरस्त किए जाने की अपनी मांग को लेकर इस महीने के शुरू में उन्होंने 3 घंटे के लिए चक्का जाम आंदोलन भी किया था। इसके अलावा किसान संगठनों ने भारत बंद भी किया था, जो काफी सफल भी रहा। संयुक्त किसान मोर्चा ने कहा है कि 14 फरवरी को पुलवामा हमले की सालगिरह पर जवान और किसान के लिए कैंडल मार्च और मशाल जुलूस निकाले जाएंगे। 16 फरवरी को सर छोटू राम की जयंती के अवसर पर किसान अपनी सॉलिडेरिटी शो करेंगे। किसान मोर्चा ने कहा है कि हरियाणा के लोग बीजेपी और जेजेपी नेताओं पर किसानों के हित में दबाव बनाएं या फिर उन्हें गद्दी छोड़ने के लिए कहें। गौरतलब है कि किसान संगठन दिल्ली के सिंघू, गाजीपुर और शाहजहांपुर तथा टिकरी बॉर्डर पर लगभग 80 दिनों से आंदोलन कर रहे हैं। इन किसानों की मांग है कि केंद्र सरकार 3 नए कृषि कानूनों को वापस ले। अपनी मांग को लेकर किसान, किसानों ने 26 जनवरी को ट्रैक्टर रैली निकाली थी। इसके बाद किसान संगठनों ने 6 फरवरी को 3 घंटे चक्का जाम आंदोलन का ऐलान किया था। किसानों को संसद के सत्र का इंतजार था और जब बजट सत्र शुरू हुआ तो सरकार की तरफ से दिए बयानों से किसानों और सरकार के बीच की तल्खी और बढ़ गई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोकसभा में किसानों के आंदोलन को पवित्र बताते हुए कहा कि इसे आंदोलनजीवियों ने अपवित्र किया है। पीएम ने कहा कि संसद और सरकार किसानों का बहुत सम्मान करती है और तीनों कृषि कानून किसी के लिए बाध्यकारी नहीं है बल्कि वैकल्पिक है। ऐसे में विरोध का कोई कारण नहीं है। राज्यसभा तथा लोकसभा में प्रधानमंत्री की, ए, प्रधानमंत्री ने कहा कि एमएसपी लागू था, लागू है और लागू रहेगा, लेकिन इसको लेकर कानून बनाने के लिए केंद्र सरकार तैयार नहीं है। प्रधानमंत्री के एमएसपी वाली बय-, एमएसपी वाले बयान पर किसानों और किसान नेताओं का बिल्कुल भी विश्वास नहीं है। उनकी मांग है कि प्रधानमंत्री जो बोल रहे हैं उसे कानूनी जामा पहनाया जाए। दूसरी तरफ अकाली दल की नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने पीएम मोदी के उस बयान पर आपत्ति जताई जिसमें उन्होंने कहा था कि किसान आंदोलन विपक्षी दलों का राजनीतिक एजेंडा है।
हरसिमरत का कहना था कि किसानों के बीच कौन सा विपक्षी दल बैठा है। किसानों ने साफ बोला है कि राजनीतिक दल हमारे आंदोलन में नहीं आएंगे। नाम बताए कौन सा नेता बैठा है वहां पर 75 दिनों से। किसान नेता राकेश टिकैत ने बुधवार को सिंघू बॉर्डर पर कहा कि आंदोलनकारी किसान अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं। उन्होंने कहा कि किसान नेता आंदोलन के प्रसार के लिए देश के विभिन्न हिस्सों का दौरा करेंगे। उन्होंने यह भी कहा कि संयुक्त किसान मोर्चे की एकता बरकरार है और सरकार को किसी भ्रम में नहीं रहना चाहिए। उन्होंने दोहराया कि आंदोलन पूरी तरह से गैर राजनीतिक है, इसमें किसी राजनीतिक दल को उसके निहित स्वार्थ साधने का कोई मौका नहीं मिलेगा। यानी किसान नेताओं का केंद्र सरकार और देश के प्रधानमंत्री पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं है और वे इस आंदोलन को और तेज करने जा रहे हैं। किसी भी देश के प्रधानमंत्री पर उसी देश की जनता का विश्वास ना होना उस प्रधानमंत्री के लिए बहुत ही शर्म की बात है। लेकिन भारत में केंद्र की बीजेपी सरकार को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वह बेशर्मों जैसे सरकार चला रहे हैं। राज्यसभा में मोदी जी के आंसुओं पर भी किसानों ने प्रतिक्रिया व्यक्त की है। उनका कहना है कि ये प्रधानमंत्री के घड़ियालू, घड़ियाली आंसू है। पिछले 80 दिनों से चल रहे किसान आंदोलन में मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से कहा जाए तो अब तक 200 से ज्यादा किसानों की मौत हो चुकी है। उनकी मौत का कारण है केंद्र के तीन कृषि कानून और सरकार का उन कानूनों को पीछे लेने से किया जाने वाला इनकार। इतना सब होने के बावजूद भी प्रधानमंत्री उन शहीद किसानों के बारे में कुछ नहीं बोल रहे, बल्कि आंदोलनकारियों को बदनाम करने वाले बयान दे रहे हैं, जिससे प्रधानमंत्री और केंद्र की बीजेपी सरकार के विरोध में किसानों का गुस्सा बढ़ रहा है। बावजूद इसके सरकार अपने काले कृषि कानूनों पर अड़ी हुई है। राजनीतिक जानकारों का मानना है कि सरकार को इस आंदोलन से राजनीतिक नुकसान नजर नहीं आ रहा, क्योंकि सरकार तो ये मानती है कि उनके पास तो ईवीएम है और उसी के सहारे से ही चुनाव जीतना है, इसलिए किसानों की बातें मानना जरूरी नहीं है।